नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ जयसवाल सर। दोस्तों, MPTET varg 3 जो आपका 2020 में भर्ती आई थी, जिसका पेपर 2022 में हुआ था, तो MPTET varg 3 2022 का पेपर हम सॉल्व पेपर करेंगे। टोटल 150 क्वेश्चंस करेंगे। तो ध्यानपूर्वक आपको पूरा पेपर देखना है, किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं, और डे बाय डे डेली हम पेपर करेंगे, यानी फर्स्ट शिफ्ट सेकंड शिफ्ट से लेकर पूरे जितने भी पेपर हुए हैं सारे पेपर करने वाले हैं। तो एक बार सभी लोग जो है वीडियो को अंत तक बने रहें, समझें किस प्रकार से प्रश्न पूछा गया था, ताकि आगामी एग्जाम के लिए आपको बेहतर रास्ता मिल पाए, बेहतर एक एक्सपीरियंस मिल पाए। पहली बार विजिट कर रहे हैं शिक्षा भर्ती चैनल को तो दिल से एक बार लाइक कर लीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के साथ। इनमें से कौन सा शिक्षण का सिद्धांत नहीं है? स्वाभाविकता का, मूर्त से अमूर्त, निगमन से आगमन, सरल से कठिन की ओर। यह प्रश्न पूछा गया था। इनमें से कौन सा शिक्षण का सिद्धांत नहीं? देखिए, स्वाभाविकता का सिद्धांत है, मूर्त से अमूर्त का सिद्धांत है, सरल से कठिन है, लेकिन निगमन से आगमन की ओर जो पीबी ने सही माना है वही आंसर बताएंगे। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे निगमन से आगमन की ओर हो जाएगा। इसके बाद आपका अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न दिया गया है दोस्तों कि भाषा अर्जित करना क्या होता है। देखिए, भाषा अर्जित करना होता है सहज स्वाभाविक होता है। भाषा अर्जित करना कैसे होता है? सहज और स्वाभाविक होता है। इसी प्रकार से अगला जो क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या प्रश्न पूछा गया था। तीसरा प्रश्न है जो आप लोगों की स्क्रीन पर दिया गया है कि निम्न में से उपचारात्मक शिक्षण की सफलता मुख्यतः किस पर निर्भर करती है। तो उपचारात्मक शिक्षण की जो ए, सफलता है वह समस्याओं के कारणों की पहचान पर निर्भर करती है, डी ऑप्शन। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न है कि कहानी कथन के उद्देश्यों का कौन सा पक्ष शामिल नहीं होता है। तो कहानी कथन के उद्देश्यों में जो पक्ष आपका शामिल होता है वह पक्ष होता है भाषा के लिखित रूप से परिचय, D option is the right answer. इसके बाद अगला प्रश्न पूछा गया है, मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य क्या होता है। देखिए, मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य होता है बच्चे कैसे सीखते हैं। मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? बच्चे कैसे सीखते हैं। इसी प्रकार अगला है कि कविता के भावपूर्ण तरीके से पढ़ना क्या होता है। तो कविता के भावपूर्ण तरीके से पढ़ना कविता के भाव को समझने में सहायता करता है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। सारे पीडीएफ फाइल पाने के लिए टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़िए। टेलीग्राम में सर्च कीजिए Jaiswal Coaching Center, या लिंक भी मैं आपको दे दूंगा। साथ ही साथ इंस्टाग्राम फेसबुक से जुड़िए, सारे अपडेट आपको मिलते रहेंगे। फेसबुक पेज भी है, जरूर लाइक कर लीजिएगा। दोस्तों, निम्नलिखित कार्य की जांच में बच्चों की सहायता लेने से क्या होता है?
जो भी निम्नलिखित कार्य हैं उसमें अगर बच्चों की सहायता ली जा रही है, मतलब बच्चों को दूसरे के हस्तलिखित सामग्री को पढ़ने का अवसर, अवलोकन करने का समय दिया जा रहा है, मौका दिया जा रहा है। अगला प्रश्न है, लोकगीतों को भाषा की कक्षाओं में स्थान दिया जाना चाहिए क्योंकि, देखिए जो लोकगीतें हैं, जो लोकगीत होते हैं उनमें जो भाषा की कक्षाओं में स्थान किस लिए दिया जाना चाहिए? इसलिए दिया जाना चाहिए क्योंकि इससे बच्चे जो होते हैं सांस्कृतिकगत विशेषताओं से क्या होते हैं, परिचित होते हैं। जो लोकगीत होते हैं, ठीक है, जो लोकल गीत होती है, उनसे क्या होते हैं बच्चे जो सांस्कृतिक या सांस्कृतिक जो विशेषताएं होती हैं बच्चे उनसे परिचित होते हैं। अगला है कि पाठ पढ़ाकर बच्चों से प्रश्न बनवाने से क्या होगा? ये प्रश्न सारे पूछे गए थे। तो पाठ पढ़कर बच्चों से प्रश्न बनवाने से आशय है शिक्षक को यह जानने का अवसर मिलता है कि बच्चे को पाठ को कितनी गहराई से जो है समझाया जाए। अगला प्रश्न दिया गया था, पूछा गया था कि भाषा विकास का द्वितीय चरण इनमें से कौन सा होता है? तो पहला होता है सुनना, फिर बोलना, फिर पढ़ना, फिर लिखना। तो प्रथम हमारा क्या होता है? सुनना होता है प्रथम, द्वितीय होता है बोलना, सुनना बोलना, तृतीय होता है पढ़ना और चौथा होता है लिखना। ये चारों कौशल ध्यान दीजिए। अगला प्रश्न है, बच्चों में हिंदी भाषा सिखाने के प्रति रुचि उत्पन्न उत्पन्न करने का उद्देश्य क्या होता है? तो बच्चों में हिंदी भाषा सिखाने के प्रति जो है उन पर रुचि उत्पन्न करने का उद्देश्य मात्र होता है प्राथमिक स्तर के छात्रों के लिए होता है। किस प्रकार के छात्रों के लिए? प्राथमिक स्तर के छात्रों के लिए होता है। अगला, कक्षा आठ के बच्चों को साहित्य का चयन करते समय आप इनमें से किसकी चयन करेंगे, या आप जो है इनमें से किस क्या जानकारी सर्वाधिक जरूरी होगी इन चारों में से कक्षा आठ के बच्चे के लिए? तो सर्वाधिक जरूरी होगा बच्चों की मनोवैज्ञानिक विशेषताएं और भाषा प्रयोग की क्षमता। अगला प्रश्न दिया गया है कि नाटक, सिनेमा, परिचर्चा, वाद विवाद आदि जो है बच्चों के स्वाभाविक और प्रतिक्रिया व्यक्त करने की क्षमता का विकास करने में मदद करते हैं। यहाँ पे तीन खाली स्थान दिया गया है, एग्जाम में आया हुआ है। तो इनमें नाटक, सिनेमा, परिचर्चा, वाद विवाद आदि स्वतंत्र व स्वाभाविक के बाद मौखिक, इसके बाद लिखित। पहला ऑप्शन देखिए सही माना जाएगा। ये सात छब्बीस दो हज़ार बाईस डेट आप देख सकते हैं। भाषा सीखने में होने वाली त्रुटियां, तो भाषा सीखने में होने वाली त्रुटियाँ कौन सी होती हैं? भाषा सीखने की प्रक्रिया के स्वाभाविक एक पड़ाव होता है। क्या होता है? स्वाभाविक पड़ाव होता है। दोस्तों पाठ्य पुस्तक भाषा शिक्षण में मुख्यतः क्या सहायता करती है? तो यह भाषा की विभिन्न घटाएँ जो है प्रस्तुत करती है। किसी भी प्रश्न पर डाउट है बेफिक्र आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो पहले हिंदी भाषा का हमने पंद्रह जो है पेडागॉजी के प्रश्न किए हिंदी भाषा में। अब जो है पैसेज दिया गया है, अब इस पैसेज से हम जो है क्वेश्चंस करेंगे। गद्यांश दिया गया है और ये गद्यांश आप लोग देख सकते हैं। गद्यांश से दिया गया है कि हम सब संगठित असंगठित हुए हैं, हमें आर्थिक राजनीतिक रूप से इसकी कीमत चु-, चुकानी पड़ी, हमारे विचारों में जब जब संकीर्णता आई आपस में झगड़े हुए, ठीक है। ये गद्यांश दिया गया है, आपको याद होगा, काफ़ी समय हो गया है लेकिन फिर भी कुछ क्वेश्चन तो आपको अवश्य याद होंगे कि यह प्रश्न पूछा गया था। उपरोक्त गद्यांश में निम्न में से उचित शीर्षक का चयन करना है। तो इसका उचित शीर्षक था राष्ट्रीय एकता, क्योंकि यहाँ पे हम जब भी असंगठित हुए हमें आर्थिक राजनीतिक रूप से इसकी कीमत चुकानी पड़ी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, समझ इस लाइन को आप पढ़िएगा, राष्ट्र के विभिन्न घटकों में परस्पर एकता प्रेम भाईचारे कायम रहे। तो कहीं ना कहीं राष्ट्रीय एकता की बात कही, यहाँ पर भी पढ़िएगा, राष्ट्रीय एकता का विश्व भर में सर्वोत्तम उदाहरण कहा जा सकता है। तो राष्ट्रीय एकता इसका उचित शीर्षक माना जाएगा। इसके बाद वही पद्यांश है और क्वेश्चन दूसरा रहेगा कि उपरोक्त गद्यांश के अनुसार भारत ही अकेला देश है जहाँ मंदिरों, गिरजाघरों, मस्जिदों, गुरुद्वारों और मराठों में शांतिपूर्ण सह अस्तित्व है। तो ये दोस्तों निम्नलिखित में से जो है किसने कहा है? तो ये दोस्तों डॉक्टर एस राधाकृष्णन ने कहा है ये कथन, ठीक है। कथन पूछा गया कि ये कथन किसका है। इसके बाद अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्न में से किस शब्द युग्म का प्रयोग उपरोक्त गद्यांश में नहीं किया गया है। अब जब पूरा गद्यांश आपको पढ़ना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, तो धीरे धीरे का प्रयोग हुआ है, अलग अलग का हुआ, जब जब का, लेकिन भिन्न भिन्न का प्रयोग नहीं हुआ है, ठीक है। तो इनमें थोड़ा टाइम अवश्य लगेगा आपको ध्यान देने में। कंप्यूटर स्क्रीन में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, ऑफलाइन अगर एग्जाम होता है तो थोड़ा सहज हो जाता है, क्योंकि कुछ लोगों को जो कंप्यूटर नहीं बनता, बट मोबाइल आजकल तो बहुत चलाते हैं। धीरे धीरे जो, जो चालीस के ऊपर है तो लगभग कंप्यूटर फिफ्टी परसेंट नहीं जानते हैं, क्योंकि उन्होंने जो भी पुराने पेपर दिया है ऑफलाइन दिया था। उपयुक्त गद्यांश के अनुसार कथन जो है भारत की एकता तथा चेतना का समय की कसौटी पर सिद्ध हुई है। यह जो है किसका कथन है? ये दोस्तों रविन्द्रनाथ टैगोर जी का कथन है। जब आप गद्यांश पढ़ेंगे तो सारा कुछ आपको क्लियर हो जाएगा।
अब ये दिया गया कि उपयुक्त गद्यांश के अनुसार राष्ट्रीय एकता से तात्पर्य क्या होता है। तो हमने पढ़ा है राष्ट्रीय एकता से तात्पर्य यही होता है कि प्रेम भाईचारे पर कायम रहने साथ साथ राष्ट्र के विभिन्न घटकों पर परस्पर एकता नहीं होता है। तो ये तो गलत हो गया, जहाँ पे नहीं शब्द दिया गया है। तो जहाँ पे हाँ शब्द दिया रहे कि राष्ट्रीय के विभिन्न घटकों में परस्पर एकता प्रेम भाईचारे कायम रहना, यह हमारा सही होगा। इसके बाद गद्यांश है। गद्यांश में अगला पूछा गया कि निम्नलिखित में से आबद्ध का विलोम शब्द बताना है। तो आबद्ध का विलोम होता है आजाद, आबद्ध का विलोम आजाद होता है। इसके बाद अगला पूछा गया था कि मतैकता में कौन सी शब्द होगी। आ ए मिल के जहाँ पे ऐ बन जाते हैं, अर्थात हम वृद्धि स्वर संधि की बात करेंगे। इसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, अगला प्रश्न दिया गया इनमें से भारतवासी शब्द में कौन सा समास होगा। तो भारतवासी में तत्पुरुष समास होगा। क्या होगा दोस्तों, तत्पुरुष समास। अब देखिए काव्यांश दिया गया है, काव्यांश दिया गया है किंतु अरे यह क्या, इतना आदर इतनी करुणा सम्मान प्रथम दृष्टि में ही दे डाला तुमने मुझे अहो मतिमान, मैं अपने झीलें आंचल में इस अपार करुणा का भार कैसा भला संभाल सकूं उनका यह स्नेह अपार। ये कविता दी गई है और इस कविता में पूछा गया है कि निम्न उपरोक्त पंक्तियों में रचयिता का नाम बताना है। तो सुमद्धा कुमारी चौहान इनकी रचयिता है, लिया गया है। और इसी काव्यांश से फिर आपका अगला प्रश्न आता है कि निम्नलिखित में से मतिमान का अर्थ क्या होता है। मतिमान का अर्थ होता है बुद्धिमान, जिसका मति का मान हो। कहते हैं मत इसकी भ्रम, मति फेरी गई है, मति भ्रम हो गई है, यानी बुद्धि भ्रष्ट हो गई है। तो मतिमान, इसके मति का मान होता है वही बुद्धिमान कहलाता है। अगला जो प्रश्न है कि इनमें से कौन सा शब्द करुणा का पर्यायवाची नहीं है। देखिए उदारता, दया, सहानुभूति, ये सारे करुणा के पर्यायवाची, लेकिन निष्ठुरता आपका नहीं है। ठीक है, सभी कमेंट करते रहिए, फीडबैक करते रहिए। अगला है दोहे या रोले के क्रम को मिलाने पर इनमें से कौन सा छंद बनता है। तो दोहा और रोला के क्रम को अगर मिला लेते हैं तो इनमें से आपका कुंडलिया छंद बन जाता है। कौन सा बनता है? कुंडलिया छंद, नोट कर लीजिए। इसके बाद अगला जो दिया गया है कि निम्न में से किस शब्द का प्रयोग उपयुक्त पंक्तियों में नहीं किया गया है। देखिए आंचल का किया गया है, कोर का, दृष्टि का, लेकिन शोक का नहीं किया गया है। जब आप पंक्ति पूरी पढ़ेंगे तो सारा की चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। इस प्रकार के प्रश्न पूछे गए। तो ज़्यादा देखिए पेडागॉजी की इंपॉर्टेंट है, ग्रामर चेंज हो जाएगी, पैसेज चेंज होगा, लेकिन पेडागॉजी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो पेडागॉजी पे ज़्यादा ध्यान देना आप लोगों को। निम्नलिखित में से किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग नहीं किया गया है? तो अवगुण में उपसर्ग है, निर्देश में, अनुप्रास में, लेकिन महानता में आपका उपसर्ग नहीं है।
ठीक है, केवल यहाँ पे प्रत्यय की बात करेंगे, उपसर्ग की नहीं है। और तीसवां प्रश्न हिंदी भाषा का, हिंदी भाषा का तीसवां प्रश्न है कि मुहावरा और का और हो जाने का अर्थ क्या होता है। और का और हो जाना, और का हो, हो जाना मतलब पहले जैसा न रहना, बिल्कुल बदल हो जाना। भाई और का और हो जाना मतलब पहले जैसा न रहना और बदल भी जाना। ठीक है, हिंदी भाषा के बात करेंगे। इसके बाद अब मैथ्स की बारी आती है। योग का पता लगाएं और बताएं। योग दिया गया है सैंतालीस बटे सतासी, सतहत्तर और सतहत्तर बटे सतासी। इस योग का लगाना है और योग का राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। ठीक है, सैंतालीस बटे सतासी, सतहत्तर बटे सतासी, राइट आंसर क्या होगा सही बताइए। हमें पूछे गए थे। चलिए शुरुआत करेंगे। यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न दिया गया है कि योग का पता लगाएं, तो बहुत ही सिंपल सा यहाँ पे हो जाएगा, क्योंकि बटे में दोनों सतासी दिया गया है और सैंतालीस और सतहत्तर को प्लस कर लीजिए। ठीक है, तो एक सौ चौबीस बटे सतासी पहला वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद दूसरा प्रश्न हमारा यहाँ पे क्या दिया गया है आइए देख लेते हैं। दूसरा प्रश्न कह रहा है एक स्कूल में 360 छात्र हैं, जिनमें से दो तिहाई लड़कियां हैं, शेष लड़के हैं जिनमें तीन चौथाई लड़के खिलाड़ी हैं। तो यहाँ पे लड़कों की संख्या जो खिलाड़ी नहीं है वह बताना है। तो बहुत सा सिंपल सा प्रश्न यहाँ पे आपका सोल्यूशन हो जाता है। जैसे लड़कियों की संख्या कैसे आएगी, 360 छात्र जिनमें दो तिहाई लड़कियां हैं, तो लड़कियों की संख्या कितनी हो गई, 360 गुणे दो बटे तीन, दो तिहाई कह रहा है ना, इसको काट लीजिए, तीन तीन एक कम तीन, तीन दूनी छः, टोटल 240 आ गया। तो लड़कियों की संख्या 240 निकल के आ गई। अब लड़कों की संख्या निकालिए, तो लड़कों की संख्या कितनी हो जाएगी, 360 में से 240 माइनस कर दीजिए, 120 निकल के आता है। जो खिलाड़ी हैं उनकी संख्या निकालना है, तो लड़कों की संख्या 120 है, जिनमें से खिलाड़ियों की संख्या क्या क्या कह रहा है, तीन चौथाई, तो गुणे तीन बटे चार कर दीजिए। 120 टोटल लड़के हैं और लड़कों के में खिलाड़ियों की संख्या तीन चौथाई है, तो चार से इसको कर दीजिए, थर्टी, तीस गुणे तीन करेंगे नब्बे आ जाएगा। खिलाड़ियों की संख्या कितनी हो जाएगी, तो जो खिलाड़ी नहीं है वो बताना। टोटल एक बीस लड़के हैं जिनमें से नब्बे खिलाड़ी हैं, यानी कि तीस ऐसे लड़के हैं जिन खिलाड़ी नहीं हैं। तो राइट ऑप्शन बी ऑप्शन होगा थर्टी। ठीक है, इसके बाद अगला जो प्रश्न यहाँ पे दिया गया है, प्रश्न दिया गया है कि 80 का 40% क्या होगा। तो सिंपल सा बात है, 80 का 40% निकालना है तो 80 का 10% 8 हो जाएगा। 40 निकालना है तो 10% 8 है तो 10 गुणे 4 करेंगे, इसी प्रकार 8 गुणे 4 कर दीजिए तो 8 चौक 32 हो जाएगा। तो 80 का हमारा 40% कितना हो जाएगा, 32। किस ऑप्शन में दिया गया है देखेंगे, पहले ऑप्शन में 32 दिया गया है, पहले ही ऑप्शन में, ठीक है। तो पहले ही ऑप्शन यहाँ पे जो दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। इसके बाद अगला जो प्रश्न दिया गया है कि 50 छात्रों की एक कक्षा में 40% लड़कियां हैं, 50 टोटल छात्र हैं जिनमें से 40% है, तो 40 बटे हंड्रेड कर देंगे क्योंकि प्रतिशत में दिया गया, तो 0 0 0 0 पाँच चौको बीस निकल के आ गया, ठीक है। तो लड़कियों की संख्या 20 हो गई। अब लड़कों की संख्या निकालना है, तो जब टोटल 50 है, 20 लड़कियां निकल आ गई तो 30 हमारे लड़के हो जाएंगे। और ये पूछा जा रहा है कि लड़कों की संख्या ज्ञात कीजिए तो 30 हो जाएगा। पहला ऑप्शन हो जाएगा कि लड़के 20, बॉयज 20 और लड़कियां 30, कितना हो जाएगा सभी लोग बताइए, 20 एंड 30 वाला कि 30 एंड 20 होगा, सभी लोग बताइए। देखिए ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है, एग्जाम में हमेशा कंफ्यूज होता है। 50 छात्रों की एक कक्षा जिसमें 40% लड़कियां, ऐसा भी निकाल सकते हैं। 50 में का 10% 5 हो जाएगा, 40% करना है तो पाँच चौको बीस, तो 20 हमारी लड़कियां हो जाएंगी, ठीक है। लड़कों की संख्या और लड़कों की संख्या ज्ञात करना, तो लड़कियां हमारी 20 हो गई और लड़के हो गए 30, तो लड़कियां 20 बताई जा रही, तो लड़कियां 20 किस में दिया गया है, लड़के और लड़कियां, ये डी ऑप्शन दिया गया है। अब इसमें पीबी ने क्या माना है, बॉयज़ 20 गर्ल्स 30 माना है। अब आप लोग बताइए इनमें से क्या होगा। पीबी ने जो माना है वह बॉयज़ 20 गर्ल्स 30, लेकिन हमारा जो आंसर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग निकल के आ रहा है लड़के 30 बॉयज़ लड़कियां 20 निकल के आ रही हैं, जो प्रश्न कह रहा है। कक्षा 9 की अंतिम परीक्षा में 50 छात्र हैं, 10% छात्र अनुत्तीर्ण हैं, कक्षा 10 में कितने विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हैं। कक्षा 9 की अंतिम परीक्षा में कितने छात्र हैं, 50 छात्र हैं, जिसमें से 10% छात्र अनुत्तीर्ण हैं। तो 50 में से 10% अगर निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, 5 आएगा। 50 में 5 अनुत्तीर्ण हैं तो टोटल हमारे 45 निकल के आ जाएगी, ठीक है। तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। बहुत ही ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं पूछे गए थे, लेकिन जो आपके फॉरेस्ट गार्ड वगैरह है, एमपी पुलिस में कुछ क्वेश्चन उठाए गए हैं और ज़्यादा एग्जाम से, और यही प्रश्न पूछे गए थे आपके Varg 3 में।
संख्या 400 में 10 प्रतिशत की वृद्धि करने पर नई संख्या क्या होगी? अब संख्या 400 दी गई है, 400 का 10 प्रतिशत चालीस हो जाएगा, सिंपल सी बात है। तो 410 धन 40 440 हो जाएगा, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इतना भी कठिन प्रश्न नहीं पूछा गया था। फर्स्ट शिफ्ट की बात करें, एक मिश्र धातु में 26 प्रतिशत तांबा है, 260 ग्राम तांबा प्राप्त करने के लिए कितनी मात्रा में मिश्र धातु की आवश्यकता होगी? देखिए 26 प्रतिशत अगर में देखा जाए 260 ग्राम तांबा है तो 26 प्रतिशत दिया गया तो छब्बीस बटे सौ कर लेंगे, गुणे एम है ही नहीं आपका 260 ग्राम, तो एम बराबर क्या हमारी वैल्यू निकल के आ जाएगी, एम की वैल्यू यहाँ पे निकल के आ जाएगी 260 गुणे हंड्रेड बटे छब्बीस ग्राम। जब इसका हमारा गुणा किया जाएगा तो हमारा आ जाएगा छब्बीस एक दो तीन बटे छब्बीस ग्राम। छब्बीस से छब्बीस कट जाएगा तो हमारा एक हज़ार ग्राम निकल के आ जाएगा। तो जो बी ऑप्शन दिया गया है वह हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न कह रहा है 250 का बयालीस प्रतिशत और 420 का 25 प्रतिशत। ठीक है, आप भी कोशिश कर सकते हैं। देखिए 250 का बयालीस प्रतिशत कैसे होगा, 250 गुणे बयालीस बटे हंड्रेड कर देना बस, और कुछ नहीं, जीरो जीरो कट गया, पचम पच्चीस, पाँच दूनी दस, दो से इसको काले इक्कीस, इक्कीस पंचे एक सौ पाँच हो गया, एक सौ पाँच इसका निकल के आ गया। अब 420 का पच्चीस प्रतिशत निकाल लीजिए, तो 420 गुणे पच्चीस बटे हंड्रेड कर दीजिए, वही जीरो जीरो कट गया, पचम पच्चीस दो, वही एक सौ पाँच इसका भी आ जाएगा, इक्कीस पंचे एक सौ पाँच, एक सौ पाँच धन एक सौ पाँच बराबर दो सौ दस। पहला ऑप्शन जो दिया गया वह सही हो जाएगा। अब अगला प्रश्न कह रहा है कि दशमलव को प्रतिशत में बदलना है, तो दस दशमलव एक को हमें प्रतिशत में व्यक्त करना है। इसके लिए क्या करेंगे, एक सौ एक दशमलव को हटाने के लिए बटे दस का करेंगे और प्रतिशत में करना इसलिए गुणे का सौ कर देंगे। ठीक है, तो एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, बचा कितना, एक सौ एक जीरो। दस दस किसमें दिया गया है देखिएगा, दस दस प्रतिशत दिया वाला ऑप्शन जो दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया कि कौन सी दी गई संख्या तीन से विभाज्य है लेकिन नौ से नहीं। देखिए वर्ग तीन में पहले सीट में विभाज्यता के नियम से बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे गए थे मैथ्स में। ठीक है, तो वो सारे हम प्रश्न करेंगे किस प्रकार के पूछे गए थे। तो तीन से विभाज्य हो लेकिन नौ से ना हो, ठीक है, ऐसी संख्या का चयन करना।
लेकिन ऐसी संख्या जो तीन से विभाज्य है नौ से नौ हो, वो कहलाती है इक्कीस हो गया, चौबीस हो गया, तीस हो गया, तैंतीस हो गया और उनतालीस हो गया। इक्कीस, चौबीस, तीस, तैंतीस, उनतालीस, ये हमें ध्यान देना। अब ये संख्याएं हमें विभाज्यता का नियम पालन करना पड़ेगा, ठीक है। तीन से विभाज्य हो लेकिन नौ से न हो। डी वाला ऑप्शन देखिए, तीन नौ सत्ताईस, तीन सत्ते इक्कीस, तीन एक कम तीन, तीन से होगा लेकिन नौ से न होगा। क्यों न होगा? क्योंकि लास्ट में तीन है। कि जी नौ त्रिक सत्ताईस, नौ दून अठारह, तीन बचेगा, तैंतीस नहीं होगा, नौ से विभाजित नहीं होगा, इसलिए डी ऑप्शन है जो तीन से विभाज्य होगा लेकिन नौ से नहीं होगा। इस प्रकार अगला प्रश्न पूछा गया था, वह संख्या चुनो जो एक साथ तीन पाँच दो से विभाज्य हो। तो वह संख्या हमारी सी वाले ऑप्शन है, तिरासी बारह चालीस, ठीक है। इसके बाद जो अगली जो प्रश्न हमारा यहाँ पे विभाज्यता का पूछा गया था, वह यह पूछा गया था कि तेरह से विभाज्य कौन सी संख्या होगी। तो पैंसठ पाँच सौ बीस, ये तेरह से विभाज्य हो जाएगी, ठीक है। विभाज्यता वाले अब कोई टॉपिक किसी टॉपिक पे ज़्यादा कवर किया गया है, लेकिन एक दो क्वेश्चन आ सकते हैं और विभाज्यता आपका चैप्टर है, सिलेबस में दिया भी गया है। तो आठ से विभाज्यता वाला कौन सा होगा? जो आठ से विभाज्य हो। देखिए आठ से विभाज्य में क्या होता है, अगर अंतिम अंक जो तीन अंक होते हैं, अगर वह आठ से विभाज्य हैं तो आपकी पूरी संख्या विभाज्य होगी। तो आठ एक कम आठ और आठ पाँच चालीस विभाज्य है ना, आठ सौ चालीस, तो अंतिम तीन अंक देखना है आठ की विभाज्यता में। इसके बाद है अठारह से विभाज्य संख्या, तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर कोई संख्या दो और नौ से विभाज्य होगी तो वह अठारह से विभाज्य होगी, ठीक है, ये विभाज्यता का रूल्स है। फिर अगला प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा छः से विभाज्य होगा। छः से विभाज्यता का नियम आपको बताना है। तो छः से यदि कोई भी संख्या दो या तीन से विभाज्य है तो वह छः से विभाज्य होगी, वह हमारा ऑप्शन है डी, चौंतीस सत्ताईस नवासी नाइन हंड्रेड। इसके बाद अगला दिया गया तेरह से विभाज्य, तो तेरह से विभाज्य हम बता ही चुके हैं आपको, तेरह से विभाज्यता का नियम। तेरह से विभाज्यता का नियम है आपका उनतालीस छब्बीस तेरह जो लास्ट में है, तो ये हमारा विभाज्यता हो जाएगा। वैसे भी तेरह दूनी छब्बीस, तेरह कम तेरह, तेरह तीन उनतालीस, ठीक है, ये पहाड़ा में ही आ रहा हमारे, ठीक है, सिंपल से है। तो कुछ चीज़ें थोड़ा दिमाग अपने से भी लगाना पड़ता है, रूल्स और टिक पे ज़्यादा फोकस ना करके दिमाग पे ज़्यादा बैठाना पड़ता है।
सबसे बड़ी भिन्न, तो भिन्न निकालने के लिए सभी को पता होगा, दशमलव में भाग करके दशमलव में भेद कीजिए, जो संख्या दशमलव में बड़ी होगी वह आपकी सबसे बड़ी भिन्न कहला जाएगी। यहाँ पे जो हमारा पैंतीस बटे अस्सी है, जो डी ऑप्शन है, सबसे बड़ी भिन्न होगी, तो दशमलव में सभी संख्याओं को कर लेना है, ठीक है, ये सिंपल सा रूल है। निम्नलिखित में से भिन्नों में से सबसे छोटी भिन्न है, तो ये भी दशमलव में करेंगे, सबसे छोटा जो भिन्न आएगा वह आएगा किसका, चार बटे पचास का, ठीक है। कोई भी डाउट है कमेंट कर दीजिए। देखिए पीबी ने जो आंसर माना वही हम आंसर आपको बता रहे हैं, कोई भी गड़बड़ी हो तो कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइए। घन का आयतन जिसका किनारा थ्री हो, तो घन का आयतन है तो क्यूब में होता है, तो थ्री का तीन तीन इकाई नौ तीन सत्ताईस ए क्यूब कहाँ पे दिया गया है, देखिए बी ऑप्शन में दिया गया है, ठीक है। अब बोलेंगे डबल डबल क्यों दिए गए, क्योंकि हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में, इसलिए डबल डबल ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे। एक नियमित पंचभुज का परिमाप दिया गया है 1550 मीटर, इसकी प्रत्येक भुजा कितनी होगी। अब देखिए 1550 दिया गया है, अब पंचभुज है तो 1550 बटे पाँच कर दीजिए, सिंपल सी बात है, पाँच तीन पंद्रह, पाँच एकम पाँच, जीरो, तीन सौ दस, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न पूछा गया था, इतना भी कठिन था नहीं था जितने लोग समझ रहे थे, लेकिन आने वाले जो शिफ्ट में थे उनके ज़्यादा कठिन प्रश्न पूछे गए थे। अगला है, एक वर्ग का विकर्ण एक सेंटीमीटर है, तो निम्नलिखित में से कौन सा वर्ग के क्षेत्रफल को दर्शाता है। अब देखिए ध्यानपूर्वक, एक सेंटीमीटर वर्ग का विकर्ण है तो ए स्क्वायर बटे ए प्लस बी होता है ना, गुणे और वर्ग, तो ए और प्लस एक और एक कर देंगे तो दो हो जाएगा, तो ए स्क्वायर बटे दो, ए स्क्वायर बटे दो देखिए किसमें दिया गया है, ए स्क्वायर बटे दो सी ऑप्शन में दिया गया है। इसके बाद अगला प्रश्न कह रहा, बहुत अच्छा प्रश्न है, 28 सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्ताकार तार को एक वर्ग बनाने के लिए मोड़ा जाता है, वर्ग के क्षेत्रफल का वृत्त के क्षेत्रफल से अनुपात निकालना है। थोड़ा क्वेश्चन बड़ा है, ठीक है, कैसे डायरेक्शन बता रहा हूँ, सॉल्व कीजिए। वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है, परिमाप होता है टू पाई आर, वर्ग का परिमाप होता है चार गुणे भुजा, और क्षेत्रफल क्या होता है भुजा वर्ग या भुजा गुणे भुजा। हमें दोनों को समझ लीजिए। वर्ग और वृत्त का परिमाप समान होना चाहिए, यानी वर्ग का परिमाप टू पाई आर, वर्ग और वृत्त का परिमाप तो वृत्त का टू पाई आर होता है और वर्ग का चार गुणे भुजा होता है। इन दोनों का मान रख दीजिए, बस त्रिज्या दे दीजिए अट्ठाईस सेंटीमीटर, इसी के आधार पर कर देना है।
ठीक है, तो यहाँ पे हमारी भुजा की वैल्यू निकल के आएगी। भुजा की वैल्यू क्या निकल के आएगी, चवालीस सेंटीमीटर। जब इसको सॉल्व करेंगे तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर। ठीक है, तो चौबीस चौंसठ वर्ग सेंटीमीटर आपका वृत्त का क्षेत्रफल निकल आएगा। और वर्ग का क्षेत्रफल कितना, चवालीस गुणे भुजा गुणे भुजा होता है, चवालीस गुणे चवालीस करेंगे उन्नीस सौ छत्तीस आ जाएगा। तो उन्नीस सौ छत्तीस अनुपाते चौबीस सौ चौंसठ करेंगे, यानी आपको जब दोनों सॉल्व कर लेंगे तो आएगा ग्यारह अनुपाते चौदह। ठीक है, जो कि डी ऑप्शन में ऑलरेडी दिया गया है। अगला जो प्रश्न कह रहा है, कक्षा एक कक्षा दो के गणित शिक्षण और अधिगम के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही दिया गया है। तो कक्षा एक और दो के गणित की अगर देखा जाए, जो हमारा सही दिया गया है वो हमें देखना है। तो गणित में हमारा पेडोगॉजी के प्रश्न है। कक्षा एक के बाद बात करें तो गणित का अन्य विषयों जैसे कि भाषा, कला इत्यादि के समाकलन किया जाना चाहिए। ये क्या होगा, जो प्रश्न हमारा किया गया, कक्षा एक और दो में गणित और शिक्षण अधिगम के लिए कौन सा सही है। तो गणित शिक्षण के लिए हमारा है कि गणित का अन्य विषय जैसे भाषा होते, कला होते, इनमें क्या समाकलन किया जाए। ठीक है, समाकलन अवकलन पढ़ा होगा आपने, लेकिन वो मैथ्स की भाषा में है, ये हिंदी भाषा में है, पेडागॉजी भाषा में। अगला, कक्षा में गणितीय मनोरंजनात्मक क्रिया क्रियाकलाप तथा चुनौतीपूर्ण ज्यामितीय पहेलियाँ संबंधी क्रियाकलाप महत्वपूर्ण होती हैं। क्यों महत्वपूर्ण होती हैं? इसलिए महत्वपूर्ण होती हैं क्योंकि वे प्रत्येक शिक्षार्थी की स्थानिक व विश्लेषणात्मक योग्यता के संवर्धन में सहायक होती हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, यहाँ पे ध्यान दीजिए कि निम्नलिखित में से प्राइमरी कक्षाओं में, प्राइमरी मतलब एक से लेकर पाँच तक की कक्षा, रेखा गणित के अध्ययन का कौन सा भाग पढ़ाया जाता है, औपचारिक रेखा गणित या अनौपचारिक। यहाँ पे देखा जाए तो प्राइमरी कक्षा में केवल अनौपचारिक रेखा गणित पढ़ाया जाता है, only second, B all option सही हो। इसके बाद आपका अगला प्रश्न पूछा गया है कि एक शिक्षक गणित कक्षा में समुदाय और भागीदारी की भावना को बढ़ावा देने की कोशिश कर रहा है, तो उसे क्या नहीं करना चाहिए। तो जब आप शिक्षक हैं समझिए, और गणित के कक्षा में समुदाय और भागीदारी की भावना को बढ़ावा देना है या इसकी कोशिश करना है, तो क्या आपको नहीं करना है। तो आपको दोस्तों एक चीज़ नहीं करना है, क्या नहीं करना है सभी लोग बताइए। देखिए, एक दूसरे के विचार के छात्रों को प्रोत्साहित करना पॉजिटिव है, कई स्तरों के साथ जुड़े कार्य प्रदान करना ये भी पॉजिटिव है, लेकिन शुरू करने के लिए प्रश्न को हल करने ही तो रणनीति प्रदान करना, ये आपका नहीं होगा, क्योंकि हमारा प्रश्न क्या कह रहा है कि एक शिक्षक गणित कक्षा में समुदाय और भागीदारी की भावना को बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। तो समुदाय और भागीदारी के बढ़ाने के लिए शुरू करने के लिए प्रश्न को हल करने की रणनीति आप नहीं बताएंगे, क्योंकि समुदाय और ग्रुप में जब एक दूसरे से हेल्प करके वो हल करेंगे तो वो एक अलग हो जाएगा, कोशिश इसकी की जा रही है। तो आप जो है हल करने की रणनीति आपको प्रदान नहीं करना है, इसलिए निगेटिव ऑप्शन में गिना जाएगा। अगला है गणित पाठ्यक्रम के लिए छात्रों में रुचि प्रेरणा की कमी खाली स्थान को छोड़कर नीचे दिए गए कारणों के एक परिणाम क्या होगा। तो वह परिणाम आपका क्या हो जाएगा सभी लोग बताइएगा। देखिए गहराई से समझ भी होगा और प्रक्रियाओं की प्राथमिकता और सूत्रों का स्मरण, जो बी ऑप्शन दिया गया है first and second and third वाला कि सेकंड वाला होगा। सभी लोग बताइए, इनमें देखिए कंफ्यूज डबल डबल ऑप्शन दे दिया जाता है तो कन्फ्यूजन ज़्यादा होता है, ठीक है। तो गणित पाठ्यक्रम के लिए छात्रों में रुचि और प्रेरणा की कमी को छोड़कर नीचे दिए गए कारणों का परिणाम हमारा क्या होगा, गहराई से समझ वाला, केवल सेकंड ऑप्शन होगा, ठीक है। तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना, पेडागॉजी है, ध्यानपूर्वक समझिएगा, कोई भी डाउट हो कमेंट अवश्य कर दीजिएगा। उपचारात्मक शिक्षण के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए यह विशेष शिक्षा के समान है, यह गलत है। प्रत्येक छात्र पर ध्यान देना बिल्कुल सही है, केवल विशेष ज़रूरतमंदों छात्रों के लिए ही नहीं है, सभी छात्रों के लिए है। उन छात्रों के लिए है जो अपने साथियों की तुलना से पिछड़े करते हैं, बिल्कुल सही बात है। तो पहला कथन छोड़कर बाकी सारे सही दिए गए। अगला हमारा पेडागॉजी का प्रश्न कह रहा है कि शिक्षक द्वारा व्यवहार घटना के तथ्यात्मक विवरण को रिकॉर्ड करने, विद्यार्थियों को वास्तविक रूप से समझने में मदद करने के लिए उपयोग किए जाने वाला एक खुला उपकरण, इनमें से संदर्भित कौन कर रहा है? तो वह दोस्तों कहलाएगा दिए गए विकल्पों में से ऐसा कोई विकल्प नहीं है जो संदर्भित कर रहा हो, क्योंकि शिक्षक के व्यवहार घटना के तथ्यात्मक विवरण रिकॉर्ड करने और विद्यार्थियों की वास्तविक रूप से समझने में मदद करना, ना ही रेटिंग स्केल, ना ही अवलोकन, ना ही चेकलिस्ट, ठीक है। तो इनमें से कोई नहीं ऑप्शन होगा। और अंतिम पेडागॉजी का प्रश्न है मैथ्स का कि असाधारण बच्चों के लिए उपचार के विवरण जो भी हो, हमारा मुख्य कार्य है किसी विशेष बच्चे को बनने में सहायता करना होना चाहिए। क्या बनने में सहायता करना होना चाहिए? तो अपने पर्यावरण के लिए पर्याप्त रूप से समायोजित करने के लिए। डी वाला ऑप्शन जो दिया गया है वह सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप ईवीएस पर्यावरण के प्रश्न करेंगे, ध्यानपूर्वक समझिएगा। ईवीएस पर्यावरण में प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित ईवीएस के व्यापक विषयों के अंतर्गत नहीं आता। देखिए ईवीएस में परिवार रिश्तेदार आते हैं, आश्रय आता है, चीज़ें हम जो बनाते हैं वो आता है, लेकिन पौधे आपके जो व्यापक विषय है, उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो प्लांट्स पौधे पीबी ने माना है। इसके बाद अगला जो प्रश्न है कि पर्यावरण अध्ययन को परिभाषित किया जा सकता है, तो पर्यावरण अध्ययन को एक बहुविषयक शैक्षिक क्षेत्र में जो पर्यावरण के साथ मनुष्य के साथ संबंध का व्यवस्थित रूप से अध्ययन करता है, यह परिभाषित किया जा सकता है। इसके बाद प्रश्न दिया गया है कि एक गैर जलवायु कारक क्या है, तो एक गैर जलवायु कारक हमारी कहलाती है भूमि, क्या कहलाती है? भूमि अवक्रमण, यानी कि डी ऑप्शन। लैंड डिग्रेडेशन की बात करेंगे। अगला जो दिया गया है कि पारिस्थितिकी तंत्र पर मानवीय गतिविधियों के प्रभाव के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि सही है? तो पारिस्थितिकी तंत्र में मानवीय गतिविधियों को प्रभाव करने में सबसे गतिविधि प्रदूषण कम करना। इसके बाद प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से किसके अनुसार वायुमंडल में उन्यासी प्रतिशत नाइट्रोजन और इक्कीस प्रतिशत ऑक्सीजन है? किसके अकॉर्डिंग है? तो आयतन के अकॉर्डिंग, वॉल्यूम, ठीक है, वॉल्यूम के अकॉर्डिंग या आयतन के अकॉर्डिंग यह है। अगला, निम्नलिखित में से क्या जंगल का कार्य नहीं है? तो जंगल का कार्य क्या नहीं होता? देखिए, सतह से वर्षा जल के प्रवाह को कम करना, मिट्टी कटाव को रोकना, स्थानीय तापमान को नियंत्रित करना, ये जंगल के कार्य होते हैं। लेकिन ध्वनि प्रदूषण कम करना ये जंगल का कार्य नहीं होता। तो किसका कार्य होता है ये अवश्य बताइएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन से गैसीय जैव भू रासायनिक चक्र नहीं है? तो जल चक्र, कार, कार्बनिक चक्र है, ऑक्सीजन चक्र है, लेकिन फास्फोरस चक्र आपका यह जैव एक गैसीय जैव भू रासायनिक चक्र आपका नहीं है। तो क्या हो जाएगा according to questions phosphorus cycle, phosphorus चक्र। अगला है कि चांगपा पहाड़ों पर रहने वाले एक जनजाति शंकु के आकार और तंबू में रहती हैं, जिसे याक के बाले बुना जाता है, एक साथ सिला जाता है और डंडों से बांधा जाता है, टेंट लगाया जाता है। इनके जो तंबू होते हैं उनको क्या कहा जाता है? इनके तंबू को रेबो कहा जाता है। क्या कहा जाता है चंगपा के? रेबो, ठीक है, इनके तंबू का नाम पूछा गया। अगला है, चांगपा अपनी भेड़ बकरी को अपने डेरे के पास रखते हैं, वह स्थान कहलाता है क्या? लेख। चांगपा अपने भेड़ बकरी जो डेरे में रखते हैं वह स्थान को लेख कहा जाता है। इसके बाद प्रश्न पूछा गया कि श्रीनगर में कई परिवार एक नाव में रहते हैं जो अंदर से अलग-अलग कमरों वाले घर की तरह है, जो मुख्य रूप से डल झील और झेलम नदी में देखा गया है, वह कहलाती घाटी।
इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे दिया गया कि कोई भी स्थान जिसके लिए ऐतिहासिक और स्थापत्य सांस्कृतिक के संरक्षण की आवश्यकता होती है वह क्या कहलाता है? तो वह कहलाता है विरासत परिसर। ऐतिहासिक और स्थापत्य सांस्कृतिक के संरक्षण की आवश्यकता होती है वह कहलाता है विरासत परिसर। अगला कि विरासत के प्रति जागरूकता के संबंध में I N T A C H का पूर्ण रूप क्या होता है? इसका पूर्ण रूप होता है Indian National Trust for Art and Cultural Heritage, कला और संस्कृति विरासत के लिए भारतीय राष्ट्रीय न्यास। अगला प्रश्न यहाँ पे पूछा गया था कि भारत सरकार ने ग्रामीण लोगों के जीवन की गुणवत्ता को सुधार लाने और महिलाओं को गोपनीयता और सम्मान प्रदान करने के लिए उद्देश्य कौन सा कार्यक्रम और कब शुरू किया गया था? तो वह कार्यक्रम 1986 में केंद्रीय ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम C R S P in 1986। Bharat के प्रथम प्रधानमंत्री ने स्वच्छ भारत मिशन कब शुरू किया था? तो 2 अक्टूबर 2014। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारत सरकार द्वारा इनकोपास्कर इनकोस्पार की स्थापना किस वर्ष की गई? तो इनकोस्पार की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ बासठ में। अगला है टर्ल्स T E R L S का पूर्ण रूप क्या है, जिसे इसरो के पूर्ववर्ती संगठन द्वारा स्थापित किया गया था? और यह कहलाता है Thumba equatorial rocket launching station. आपने देखा होगा कि इसरो से भी काफ़ी प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है। इसरो का टॉपिक विज्ञान में ज़्यादा आया था, तो क्या-क्या प्रश्न थे ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिए। निम्नलिखित में से कौन सी अंतरिक्ष या एरोस्पेस एजेंसी अपने देश के साथ सही सुमेलित नहीं है? तो वह कहलाती है डी एल आर स्पेस अंतरिक्ष प्रशासन डेनमार्क, क्योंकि यह डेनमार्क में नहीं है। सी एन एस ए चीन की है, सी एन ई एस फ्रांस की है और एल ए पी एन आपकी इंडोनेशिया की है। लेकिन डी एल आर स्पेस जो है डेनमार्क की नहीं है। तो कहाँ पर है ये आपको कमेंट का कमेंट बॉक्स में बताना है, ढूंढ करके बताना है। अगला, भारत के पहले उपग्रह आर्यभट्ट का प्रक्षेपण द्रव्यमान पूछा जा रहा है, तो वह था दोस्तों 360 किलो।
सी वाला ऑप्शन। ये सारे प्रश्न पूछे गए थे। पृथ्वी का पहला कृत्रिम उपग्रह किस वर्ष सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया? उन्नीस सौ सत्तावन। ये प्रश्न पूछे गए थे। भारत के पहले उपग्रह आर्यभट्ट का कक्षीय जीवन क्या था? तो सत्रह साल से थोड़ा कम था। अगला प्रश्न है, एस एल वी थ्री या S L S L V three satellite launch vehicle three को किस वर्ष सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया? तो उन्नीस सौ अस्सी में किया गया था। इसके बाद है, निम्नलिखित में से कौन सा उपग्रह जो है S L V three satellite launch vehicle three के प्रथम सफल प्रक्षेपण द्वारा प्रक्षेपित किया गया? तो वह था दोस्तों रोहिणी सैटेलाइट थ्री। इसके बाद अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा उपग्रह कक्षा में पहुंचने में विफल रहा? तो S R O S first जो है यह कक्षा में पहुंचने में विफल रहा था, उपग्रह की बात करें अगर। अगला है, इसरो के निम्नलिखित उपग्रहों पर विचार करना है। रोहिणी उपग्रह आर एस डी टू, रोहिणी उपग्रह आर एस फर्स्ट, रोहिणी प्रौद्योगिकी पे, पेलोड। निम्नलिखित में से कौन सा मिशन सफल रहा? तो रोहिणी उपग्रह आर एस डी टू और रोहिणी उपग्रह आर एस वन ये सफल रहे, लेकिन रोहिणी प्रौद्योगिकी पेलोड ये आपका सफल नहीं रहा। तो ओनली वन एंड टू यानी पहला ऑप्शन जो दिया गया है वह सही हो जाएगा। अगला दिया गया कि इसरो के निम्नलिखित से अंतरिक्ष यान पर विचार करना है, चंद्रयान फर्स्ट और मार्स ऑर्बिटर स्पेसक्राफ्ट, इनमें से कौन सा सही होगा? तो इनमें से आपके दोनों सही, चंद्रयान फर्स्ट भी है, मार्स ऑर्बिटर स्पेसक्राफ्ट, ये दोनों जो है अंतरिक्ष यान पे। यहाँ पे पूछा गया है कि उपरोक्त में से किसे पी एस एल वी यानी कि पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल या ध्रुवीय उपग्रह प्रमोचक रॉकेट का उपयोग करके लॉन्च किया गया, तो दोनों को किया गया था। ठीक है, अगला, निम्नलिखित में से कौन सा new space India limited N S I L का कार्य है? तो इनका कार्य यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो इनका कार्य दोस्तों क्या होता है? इनका कार्य होता है उपग्रह या सैटेलाइट बनाना होता है, ग्राहकों ग्राहकों से संबंधित उपग्रहों के लिए लॉन्चिंग सेवाएं प्रदान करना होता है और भारतीय उद्योगों के माध्यम से उपग्रह निर्माण को सुगम बनाना। ये तीनों जो है new space India limited N S I L ये तीनों कार्य करता है, अर्थात एक दो तीन डी ऑप्शन के यहाँ पे चयन कर लेना। नो डाउट सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला, छोटे समूह में परिचर्चा के दौरान शिक्षा को क्या सुरक्षित रखना चाहिए? ई बी एस पेडागॉजी का प्रश्न है। तो छोटे समूह में परिचर्चा के दौरान शिक्षक को क्या सुनिश्चित करना चाहिए?
तो शिक्षक को यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि हर चर्चा में लक्ष्योन्मुखी होना चाहिए, कुछ न कुछ लक्ष्य होना चाहिए, टारगेट होना चाहिए। चर्चा में सक्रिय रूप से भाग लेने के लिए बच्चों के पास विषय के बारे में पर्याप्त जानकारी होना चाहिए। किसी भी दृष्टिकोण या मत का अनादर या उपहास नहीं होना चाहिए। तो तीनों बातें जो हैं शिक्षक को सुनिश्चित कर लेना चाहिए छोटे समूह में चर्चा के दौरान। अगला जो प्रश्न है कि कई छात्र छोटे परिचर्चा का आनंद लेते हैं क्यों? छोटे परिचर्चा जो होती है कई छात्र उसका आनंद ले लेते हैं, इसका रीजन हमें बताना है। देखिए कई छात्र आनंद इसलिए लेते हैं क्योंकि यह सहकर्मी आधारित संचार होता है, इसमें अंतःक्रियाएं होती हैं, यह शिक्षार्थी की सक्रिय भागीदारी को प्रोत्साहित करता है। तो तीनों बातें सही हैं, ठीक है, तीनों चीज़ें तीनों प्रकार से बच्चे आनंद लेते हैं। कौशल जो छात्र छोटे परिचर्चा के माध्यम से विकसित करते हैं तो वह आपका विश्लेषणात्मक संचार दोनों होगा, अर्थात सी ऑप्शन होगा, एक और दो दोनों। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा ईबीएस शिक्षण अधिगम की अवलोकन पद्धति का लाभ नहीं? देखिए दोस्तों छात्रों को यह संतुष्ट करता है जो शिक्षण अधिगम की अवलोकन पद्धति होती है। लेखन कौशल, देखिए अवलोकन पद्धति जो होती है वह लेखन को संतुष्ट नहीं करती, लेखक को कौशल को विकसित नहीं करती, इसलिए यह लाभ नहीं होगा। अकॉर्डिंग क्वेश्चन बी ऑप्शन सही होगा। तो छात्रों को यह संतुष्ट करती है, छात्रों की जिज्ञासा को विकसित करती है और बच्चों को उनके पर्यावरण का पता लगाने के लिए भी प्रोत्साहित करती है। ठीक है, तो मैथ्स के हमारे क्वेश्चन कंप्लीट हुए। तो तीन सब्जेक्ट हमारे के बाल विकास सी डी बी के करेंगे। तो यहाँ पे प्रश्न पे पूछा गया था कि स्थूल क्रियात्मक कौशल क्या होता है। तो इस जो स्थूल क्रियात्मक कौशल इनमें से जिसमें लिखना, चित्रकारी, चलना और डी ऑप्शन दिया गया था यहाँ पे पकड़ना। तो स्थूल क्रियात्मक कौशल जो हो जाता है वह हमारा होता है वॉकिंग, अर्थात चलना। चलना एक क्या हो जाता है हमारा स्थूल क्रियात्मक कौशल हो जाता है। तो सी ऑप्शन जो दिया गया है वह हमारा यहाँ पे सही हो जाता है। इसी साथ अगला प्रश्न पूछा गया था कि विकास में निश्चित क्रम पाया जाता है। तो विकास में निश्चित क्रम किसमें पाया जाता है? सिर से पाँव तक। विकास का जो निश्चित क्रम क्या होता है? सिर से पाँव तक होता है। पहले सिर का विकास होता है, फिर लास्ट में यानी सिर का जो विकास होता है वह सिर से पाँव तक होता है। ठीक है, फ्रॉम हेड टू लेग्स। इसके बाद अगला प्रश्न पूछा गया था कि विकास के निर्धारक तत्व क्या होते हैं। जी हाँ साथियों, विकास के जो निर्धारक तत्व होते हैं वह होता है आपका परिपक्वता एवं सीखना। जी हाँ, विकास के निर्धारक जो तत्व होते हैं परिपक्वता एवं सीखना होता है।
इसके बाद बाल विकास का सीडीपी का अगला प्रश्न पूछा गया था कि दौड़ना एवं चढ़ना निम्नलिखित किससे संबंधित होता है। जी हाँ दोस्तों, कोई भी बालक जो है दौड़ या चढ़ रहा है तो वह किससे संबंधित हो जाएगा? वह पाँव के क्रियात्मक कौशल, मोटर डेवलपमेंट ऑफ लेग से संबंधित हो जाएगा। आपने पढ़ा भी होगा जीन पियाजे जी से संबंधित। अगला है वृद्धि एवं विकास एक दूसरे से क्या होते हैं? तो वृद्धि और विकास जो होते हैं वह एक दूसरे से क्या होते हैं? अंतर संबंधित और आत्मनिर्भर होते हैं। वृद्धि और विकास एक दूसरे से अंतर संबंधित और आत्मनिर्भर होते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था कि जो आपका भ्रूण है, भ्रूण किसकी सहायता से माँ के शरीर से जुड़ा रहता है? भ्रूण यानी बच्चा जो होता है किसकी सहायता के माँ के शरीर से जुड़ा होता है? तो नाभि या नाल, नाभि या नाल या प्लेसेंटा या अपरा से जुड़ा होता है। तो अपरा जिसे हम प्लेसेंटा कहते हैं। तो पीबी ने जो सही माना है वही आंसर हम आप तक पहुंचा रहे हैं। अगला प्रश्न देखिएगा कि मस्तिष्क का पचहत्तर प्रतिशत जो है किसका विकास जो है किस आयु में हो जाता है? तो मस्तिष्क का पचहत्तर वर्ष, पचहत्तर प्रतिशत जो है विकास अगर बच्चा पाँच वर्ष का है तो पाँच वर्ष तक बच्चे का विकास मस्तिष्क का जो है कितने प्रतिशत हो जाता है? तो पचहत्तर प्रतिशत हो जाता है। दोनों प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है कि मस्तिष्क का पचहत्तर प्रतिशत की आयु में विकास होता है तो पाँच वर्ष तक के बच्चों में हो जाता है, या पाँच वर्ष तक के बच्चों में मस्तिष्क का विकास कितने प्रतिशत हो जाता है? तो पचहत्तर प्रतिशत हो जाता है। दोनों प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है कि चम्मच पकड़ने की क्रिया बालक सीखता है, किसके द्वारा सीखता है? तो चम्मच पकड़ने की क्रिया जो है बालक किसके द्वारा सीखता है? आँख एवं हाथ के समन्वय से सीखता है। Eye and head, eye and hand, sorry head नहीं हैंड यानी हाथ की बात करेंगे तो first option is the right answer. कोई भी डाउट है किसी भी प्रश्न पर बेफिक्र पूछ सकते हैं। टेलीग्राम से जुड़िए, पीडीएफ फाइल नोट्स फ्री में प्राप्त कीजिए। विकास की गति एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में भिन्न होती है, परंतु प्रतिरूप का यह अनुसरण करते हैं। किस प्रतिरूप का अनुसरण करते हैं? अनुक्रमिक एवं व्यवस्थित। विकास की गति एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में भिन्न होती है, अलग-अलग विकास की गति होती है। तो ये जो प्रतिरूप का जो अनुसरण करते हैं तो यह अनुक्रमिक और व्यवस्थित अनुरूप का जो है अनुसरण करते हैं। अगला प्रश्न है, सीखने के लिए किसने स्वतंत्रता एवं निरंतरता को आवश्यक है? तो सीखने के लिए किसने स्वतंत्रता एवं निरंतरता को आवश्यक समझा है? तो वह दोस्तों फ्रॉबेल। जी हाँ, सीखने के लिए स्वतंत्रता एवं निरंतरता को आवश्यक फ्रॉबेल ने माना है।
अगला यहाँ पे प्रश्न पूछा कि भाषा अर्जन का सिद्धांत किसने दिया? तो भाषा अर्जन का सिद्धांत चॉम्स्की ने दिया। First option is the right answer. ठीक है, चॉम्स्की की बात करेंगे। अगला प्रश्न है साथियों कि बबलाना किस आयु में प्रारंभ होता है? जब बच्चे बबलाने लगते हैं तो किस आयु में बच्चे बबलाने लगते हैं? तो कोई बच्चा अगर दो महीने का है, दो माह, दो माह का बच्चा जो है बबलाना शुरू कर देता है, अर्थात two months. First option is the right answer. अगला है बबलाने की क्रिया में प्रथम कौन सा होता है? तो बबलाने की प्रथम क्रिया में जो होता है वह स्वर आता है। कोई बच्चा अगर बबलाएगा तो वह स्वर के माध्यम से ही बबलाएगा। आ ई उ ऊ ए, ठीक है, ये हमारे स्वर होते हैं, आ से लेके आह तक। अगला, एक विद्यार्थी अधिगम पर उसकी आर्थिक स्थिति का किस प्रकार प्रभाव पड़ता है? देखिए, उसके अधिगम यानी सीखने पर, तो सीखने पर जो है आर्थिक स्थिति किस प्रकार का प्रभाव पड़ता है? तो आर्थिक स्थिति प्रभाव नहीं पड़ता अगर किसी को सीखना है तो सीखने पर नहीं पड़ता, लेकिन सीखने के जो संसाधन है, संसाधन पर पड़ सकता है। जो आर्थिक व्यक्ति कमज़ोर है संसाधन कम मिल सकते हैं, जो आर्थिक मजबूत है संसाधन अधिक मिल सकते हैं, लेकिन सीखने पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अगला प्रश्न देखिएगा, क्योंकि सभी के लिए one plus one equal to two होता है, two minus one equal to one होता है, सभी के लिए समान है। अगला जो प्रश्न है, इनमें से कौन सा विकल्प जो है उपलब्धि में व्यक्तिगत भिन्नता का प्रतीक नहीं है? देखिए, उपलब्धि में जो है पूर्व अनुभव में भिन्नता होना, यह उपलब्धि व्यक्तिगत भिन्नता का प्रतीक हो सकता है। लिंग में विभिन्नता ये आपका नहीं हो सकता, इसलिए कारण क्वेश्चन सही होगा। यही तो प्रश्न पूछा जा रहा है कि कौन सा विकल्प उपलब्ध में व्यक्तिगत भिन्नता का प्रतीक नहीं है, लिंग में भिन्नता यह प्रतीक नहीं है। बाकी रुचियों में भिन्नता, पूर्व निर्देशन में भिन्नता हो सकती है, पूर्व अनुभव में भिन्नता हो सकती है, लेकिन लिंग में विभिन्नता नहीं हो सकती। अगला प्रश्न देखिएगा, सीखने की प्रक्रिया में विद्यार्थी द्वारा की गई त्रुटियों के संबंध में कौन सा कथन जो है सर्वोत्तम होता है? तो सीखने की प्रक्रिया में विद्यार्थियों द्वारा जो त्रुटि की जाती है उसके संबंध में जो कथन सर्वोत्तम होता है कि त्रुटियाँ अधिगम प्रकार का एक भाग है, एक हिस्सा है। Mistake are part of learning process. ठीक है, गलती करेंगे तभी हम सीखेंगे। एक बालक के व्यक्तित्व के मापन की सर्वाधिक व्यक्तिपरक विधि क्या होती है, कौन सी होगी, ये क्या होगी, सभी लोग बताइए। देखिए, एक बालक के व्यक्तित्व मापन की सर्वाधिक व्यक्तिपरक विधि, तो व्यक्तिपरक विधि कौन सी हो जाती है, वो हमारी साक्षात्कार विधि हो जाती है।
कौन सी होगी? साक्षात्कार विधि के बारे में। अगला, निम्न में से व्यक्तित्व मापन की प्रक्षेपी विधि कौन सी है? यह अब कई बार हम बता चुके हैं। तो प्रक्षेपी विधियां ना तो आपके निर्धारण मापनी है, ना ही अवलोकन है, ना ही साक्षात्कार है। तो प्रक्षेपी विधि हमारी कहलाती है प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण, आपने पढ़ा होगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कारक पर्यावरण या परिवेश से संबंधित नहीं है? देखिए, साथियों का समूह, समुदाय, परिवार, ये पर्यावरण या परिवेश से संबंधित है। लेकिन जो भावनाएं होती हैं यह पर्यावरण परिवेश से संबंध नहीं होता। जो इमोशंस होते हैं ये पर्यावरण परिवेश से संबंधित नहीं होता। इसके बाद अगला प्रश्न है बाल विकास सीडीपी का कि बच्चों के सीखने के तंत्र को समझना महत्वपूर्ण है, जिससे कि देखिए बच्चों के सीखने के तंत्र में समझना इसलिए महत्वपूर्ण होता है जिससे उन्हें क्या है, नई संकल्पनाएं सिखाई जा सके, टीच देम न्यू कंसेप्ट। अगला जो प्रश्न दिया गया साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा कि यह किसके माध्यम से कि मनुष्य की क्षमता और उनके वातावरण में कार्य करने की क्षमता में वृद्धि होती है। तो यह जो है लर्निंग अर्थात सीख रहा हूँ के माध्यम से मनुष्य की क्षमता और उनके वातावरण के कार्य करने की क्षमता में वृद्धि होती है। अगला प्रश्न देखिएगा कि शिक्षकों के लिए यह जानना महत्वपूर्ण है कि बच्चे कैसे सोचते हैं, सीखते हैं, सही कोड चुनना है। नीचे चार ऑप्शन दिए रहेंगे। देखिए, शिक्षकों के लिए जानना महत्वपूर्ण यह होता है सोचते हैं और कैसे सीखते हैं, दोनों चीज़ें दोनों चीज़ें शिक्षक को जानना महत्वपूर्ण होता है कि बच्चे कैसे सोचते हैं और कैसे सीखते हैं। तो दोनों अर्थात सी ऑप्शन में दिया गया है, फर्स्ट और सेकंड दोनों, तो सी ऑप्शन को चयन कर लेंगे। तो सीडीपी भी नॉर्मल पूछी गई थी, इतना कठिन नहीं पूछा गया था। फर्स्ट शिफ्ट में की बात करेंगे। अधिगम को आंशिक रूप से एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया और आंशिक रूप से एक माना जाता है। तो अधिगम जो होता है जिससे हम सीखते हैं, आंशिक रूप से एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया होती है। तो आंशिक रूप से एक क्या संज्ञानात्मक के अलावा क्या क्या माना जा सकता है, ठीक है, ये हमें बताना है। ठीक है, तो संज्ञानात्मक के अलावा क्या क्या माना जा सकता है, वह माना जा सकता है सामाजिक और स्नेही। क्या माना जा सकता है? सामाजिक और स्नेही माना जा सकता है। अगला जो प्रश्न है बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। सीखना एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया के रूप में योग्य है क्योंकि इसमें निम्नलिखित शामिल होता है। देखिए, सीखना एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया का रूप है, प्रक्रिया रूप का एक योग्य पूछा जा रहा है क्योंकि इसमें शामिल होता है, क्योंकि इसमें जो है रीजनिंग अर्थात विचार, परसेप्शन अर्थात धारणा एंड एनालिसिस अर्थात विश्लेषण। तो सीखना एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया के रूप में इसलिए योग्य होता है क्योंकि इसमें क्या-क्या शामिल होता है, विचार, धारणा और विश्लेषण, ये तीनों शामिल होते हैं। अगला जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। अध्यापन और अधिगम के अलग-अलग अर्थ होते हैं, बिल्कुल सही बात है। अध्यापन और अधिगम एक दूसरे से संबंधित है, ये भी सही बात है। अध्यापन अधिगम का कोई अलग अर्थ नहीं होता, यह गलत है, क्योंकि दोनों जब सही हैं तो तीसरा कह रहा है होता नहीं है, तो ये तो गलत हो जाएगा। तो तीसरा कथन हमारा सही नहीं दिया गया, बाकी सही दिए गए हैं कि अध्यापन अधिगम की प्रक्रिया अध्यापन और अधिगम दोनों में भिन्न होता है। तो भिन्न और अलग-अलग तो ये चीज़ें दी गई हैं, लेकिन तीसरा कह रहा है कि एक दूसरे जो है आपका अध्यापन अधिगम का कोई अर्थ ही नहीं है, अलग-अलग नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। बाकी सारे आपके सही दिए गए हैं। अध्यापन अर्थात टीचिंग का संबंध किससे होता है? तो अध्यापन अर्थात टीचिंग का संबंध होता है अध्ययन अर्थात रीडिंग से। किससे होता है? अध्ययन अर्थात रीडिंग से। फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। अध्यापन टीचिंग का संबंध किससे नहीं होता है? सॉरी, यहाँ पे निगेटिव पूछा गया है इसलिए हम थोड़ा हो गए थे। किससे नहीं होता है? देखिए अध्ययन से होता है, अध्ययन के साथ साथ लिखने से भी होता है और अंक गणित से होता है। इन तीनों से जो है अध्यापन टीचिंग का संबंध होता है, लेकिन जिम्मेदारी से संबंध अध्यापन और टीचिंग का नहीं होता है, इसलिए कारण क्वेश्चन डी होगा। ठीक है, निगेटिव दिया गया था। ऐसे एग्जाम में भी अक्सर हम जल्दबाजी कर देते हैं जिससे निगेटिव और पॉजिटिव समझ नहीं पाते हैं, सीधे ऑप्शन देखते हैं और कलेक्ट करके नेक्स्ट क्वेश्चन पर चले जाते हैं। तो ऐसी गलती नहीं करना है, यही हमें सीख लेना है। अधिकार और दायित्व तो इसमें शामिल होते हैं शिक्षा में, अध्यापन में। देखिए अधिकार और दायित्व दोनों चीज़ों की बात करें तो ये एजुकेशन में शामिल होता है, शिक्षा में, अर्थात ओनली फर्स्ट। ठीक है, इसके बाद बहुत ही अच्छा प्रश्न यहाँ पे पूछा गया था साथियों कि अधिगम और सोचना पर किसकी प्रक्रियाएं होती हैं, आपेक्षिक की या प्रासंगिक की या दोनों की। देखिए अधिगम और सोचने की बात करें, आपेक्षिक और प्रासंगिक, इन दोनों की हम बात करेंगे। ठीक है, दोनों वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन से सीखने की प्रक्रिया में सक्रिय भागीदारी होता है, शिक्षक या विद्यार्थी, तो दिए गए हैं। तो सीखने की प्रक्रिया में जो भागीदारी होता है शिक्षक विद्यार्थी दोनों की होती है। कहते हैं कोई भी चीज़ अगर लेना हो तो लेने वाले के भी गरज है और देने वाले की भी गरज है, अर्थात सीखने सिखाने दोनों की बात करेंगे।
प्रभावी शिक्षण क्या होगा, सहयोगी या विचारोत्तेजक? देखिए प्रभावी जो शिक्षण होगा, शिक्षणकार होगा, आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षा बंधु हैं, जसवाल सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत कर रहे हैं। तो ये बताइए कि प्रभावी शिक्षण क्या होगा, सहयोगी होगा या विचारोत्तेजक होगा? विचार में उत्तेजक होना चाहिए। तो दोनों चीज़ें हैं, अगर प्रभावी शिक्षण है तो ये सहयोगी भी होना चाहिए, विचार उत्तेजक भी होना चाहिए। तो सी ऑप्शन को चयन करेंगे, फर्स्ट सेकंड दोनों जो सही दिया गया है। ठीक है, तो सीडीपी को हमने कंप्लीट किया। अब जो अगले पार्ट है, अगले डे में पूछा गया था, सेकंड शिफ्ट में जो पूछा गया था, अगला हम करेंगे। तो चैनल पे बने रहें, क्लासेज आपकी होती रहेगी। प्रीवियस सारे क्वेश्चंस करेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं और ये सारे क्वेश्चन आपने समझ लिया तो आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। मिलता हूँ आपके अगले एनालिसिस वीडियो पर, अगले प्रीवियस पेपर पर, अगली क्लास पर। धन्यवाद सभी।